Hello friends, welcome back to Lovely's Rasoi. तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं tricolour dhokla. तो ये हम रवा सूजी से बनाएंगे और बहुत ही कलरफुल ये बन करके तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा कलरफुल ये बना है। तो दोस्तों ये रेसिपी को फुल एंजॉय करिएगा। रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमको ले लेना है मिक्सिंग बाउल और उसमें हमको ले लेना है 1 कप रवा सूजी और उसके बाद मैंने आधा कप यहाँ पे दही डाल दिया है। तो दही यहाँ पे मीडियम लेना है, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है। और थोड़ा सा यहाँ पे पानी मैंने खंगाल के डाल दिया है। इसके बाद चलिए इसको हमको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे पानी नहीं डालना है, बस इतना जितना दही था उसी में इसको रवा को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। तो बढ़िया सा इसको बिल्कुल यहाँ पे पतला नहीं करना है, बाद में हम इसको अच्छे से सेट करेंगे। तो यहाँ पे हम इसको कवर करके 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। और यहाँ पे मैंने ये केक टिन ले लिया है, तो इसी में हम ढोकला बनाएंगे। तो थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको अच्छे से हमको ग्रीस कर लेना है। और अगर आप किसी थाली में बनाना चाहते हैं तो आप किसी थाली में भी बना सकते हैं इस ढोकले को। तो यहाँ पे मैंने इसको ग्रीस कर लिया। अब चलिए हम बैटर को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया है और 2 चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल डाल दिया और इसको डाल के भी अच्छे से हमको इसको मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब आ जाते हैं, यहाँ पे मैंने दूसरा बर्तन और ले लिया। तो इस जितना मैंने बैटर बनाया है ना, तो इसको 3 भागों में हम डिवाइड कर लेंगे। तो 3 जगह इसको बराबर हम कर लेंगे। तो अब यहाँ पे हमको थोड़ा सा कलर भी बनाना है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे बनाएंगे ऑरेंज कलर। तो मैंने यहाँ पे ऑरेंज कलर ले लिया है और इसमें थोड़ा सा हम डाल देते हैं, कुछ ही बूंदें डालेंगे। कुछ बूंदें डालने से ही इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। और थोड़ा सा यहाँ पे हम पानी डाल देते हैं कलर डाल के। और चलिए अब इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और कलर अच्छा नहीं आएगा तो हम और डाल देंगे, लेकिन यहाँ पे कलर बिल्कुल परफेक्ट आ चुका है, इतना ही कलर हमको चाहिए। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं। अब दूसरा बैटर हम ले लेते हैं। तो इसमें हमको डालना है ग्रीन कलर। तो यहाँ पे भी कुछ बूंदें हम ग्रीन कलर की डाल देंगे दोस्तों इसमें। और अब इसमें पानी डाल देते हैं। पानी डाल के इसका भी बढ़िया सा घोल बना करके हमको तैयार कर लेना है। तो जिस तरह से ढोकले का घोल होता है उसी तरह से हमको बना लेना है। तो ये भी परफेक्ट बन करके तैयार हो चुका है। अब तीसरा वाला ले लेते हैं। तो इसमें हम दूध डाल देते हैं। तो दूध डाल के इसको मिक्स कर लेंगे ताकि इसका कलर बिल्कुल वाइट हो जाए और देखने में भी अच्छा लगेगा। तो ये दोस्तों यहाँ पे हमारे कलर अच्छे से बन करके तैयार हो चुके हैं। तो देखिए तीनों कलर मैंने बढ़िया से बनाकर रेडी कर लिए हैं। तो अब सबसे पहले हम ग्रीन वाला कलर लेते हैं और इसमें डालेंगे हम इनो। तो एक पैकेट मैंने ली है, तीनों में हम बराबर डाल देंगे। तो सबसे पहले मैंने ग्रीन में डाला है, थोड़ा सा पानी डाल के और इसको बढ़िया सा हमको मिक्स कर लेना है।
तो देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हमको क्या करना है, यहाँ पे केक टिन हम ले लेते हैं और उसी में ये सभी बैटर को हम डाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा बैटर को पतला मत करिएगा। तो बस इस तरह से मैंने इसको डाल दिया है और अच्छे से इसको हम पूरे केक टिन में फैला दिया है। इसके बाद हम आ जाते हैं कढ़ाई में मैंने पानी रख दिया था, इसमें एक स्टैंड डाल देते हैं और इसी में इस ढोकले को हम रख देते हैं और इसको कर देते हैं कवर। तो दोस्तों कवर करके इसको हमको 5 मिनट पका लेना है। तो यहाँ पे 5 मिनट हो चुके थे। तो देखिए थोड़ा सा ये थिक हो चुका है। तो अब क्या करना है, अब यहाँ पे हम ले लेते हैं जो हमारा वाइट वाला बैटर था, उसमें मैंने इनो डाल के तैयार कर लिया था। तो इस बैटर को हम यहाँ पे डाल देंगे। तो पूरा बैटर जितना है अच्छे से इसको डाल देना है और डालने के बाद दोस्तों इसको हटा के और बढ़िया सा इसको एक जैसा कर देना है। फिर से इसको हम कवर करके 5 से 7 मिनट पका लेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे भी 7 मिनट हो गए थे। तो आप यहाँ पे भी देखेंगे अच्छे से ये तैयार हो चुका था, थोड़ा सा टाइट हो गया था। इसके बाद ये मैंने ऑरेंज वाला बैटर डाल दिया है। तो यहाँ पे सभी बैटर अच्छे से डाल देना है और चम्मच से थोड़ा सा इसको हम चिकना कर देंगे ऊपर से। इसके बाद चलिए इसको कवर करके हम 15 मिनट पका लेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे आप देखेंगे 15 मिनट हो चुके थे और ये अच्छे से ही पक के तैयार हो चुका है शायद। तो चलिए इसको हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे टूथपिन लेके मैंने यहाँ पे अच्छे से देखा है तो बिल्कुल परफेक्ट ये साफ निकली है, क्लीन। तो ढोकला हमारा पक के तैयार हो गया। इसको हम निकाल करके रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और इधर इसके लिए हम तड़का बना करके तैयार करेंगे। तो 1 चम्मच मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल ले लिया है और इसमें डाल देना है हमको 1 चम्मच ब्लैक यानी काली वाली राई और इसको थोड़ा सा चटकने देते हैं। इसके बाद मैंने 4-5 हरी मिर्ची को काट के ले लिया है, उसको डाल दिया। यहाँ पे करी पत्ता ले लेना है। तो करी पत्ता लेके उसको मैंने थोड़ा सा छोटे टुकड़ों में करके डाल दिया है। और अब इसको हम 1-2 सेकंड के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो जाए। अब इसमें हम डाल देते हैं पानी। तो मैंने 1 कप यहाँ पे पानी ले लिया है। जितना आप तड़का बनाना चाहें उतना पानी ले सकते हैं। यहाँ पे नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार, 1 चम्मच यहाँ पे चीनी जाएगी और 1 नींबू का रस यहाँ पे हम डाल देंगे। तो थोड़ी सी खटास ज़रूरी होती है, तो मैंने नींबू का रस डाल दिया और इसको अच्छे से हमको उबाल आने तक पका लेना है दोस्तों। तो देखिए पानी में तड़के में अच्छे से उबाल आ चुका है। तो बस 1-2 मिनट इसको पकाएंगे और यहाँ पे हम गैस को बंद कर देते हैं और इस तड़का को हम रख देते हैं दोस्तों ठंडा होने के लिए। और यहाँ पे हमारा ढोकला भी ठंडा हो चुका था। तो चलिए इसको चाकू की मदद से साइड से हम इसको अच्छे से छुड़ा देंगे तो ये अच्छे से डिमोल्ड हो जाएगा ढोकला। तो किनारे किनारे से मैंने चाकू से इसको अच्छे से छुड़ा दिया। इसके बाद एक प्लेट ले लेना है और प्लेट पे ही हमको इस तरह से इसको कर लेना है। इसके बाद 3 से 4 बार इसको थपथपाना है। उसके बाद हमको इस तरह से केक टिन को उठा लेना है। तो आप देखिए कितना कलरफुल बहुत ही सुंदर ये ढोकला बन करके तैयार हो चुका है। तो बहुत ही स्पॉन्जी बना है, एकदम फूला फूला, आप देखेंगे दानेदार, बिल्कुल बढ़िया सा ये बन करके तैयार हो चुका है। तो आप देखें कलर भी कितना प्यारा आया है।
तो चलिए अब हमको क्या करना है, जो तड़का मैंने बनाया था तो चलिए इस तड़के को भी हम ढोकले पे डाल देते हैं। तो ये ढोकला बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। आपने देखा कितनी आसानी से मैंने इसको बना करके तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे चलिए हम आपको कट करके भी दिखा देते हैं। तो रेसिपी हमारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड लोगों के साथ। तो देखिए मैंने यहाँ पे काट लिया है इसको, तो बहुत ही प्यारा ये ढोकला बन करके तैयार हुआ है। तो दोस्तों चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friend, thanks for watching.